A very good evening students, welcome you all in Shanti Kunj online classes. <clears throat> तो बच्चों आज हम देखिए कंप्यूटर पढ़ने जा रहे हैं। फोर्थ चैप्टर पढ़ेंगे हम कंप्यूटर का, इनपुट डिवाइसेस। ठीक है, ये देखिए थर्ड क्लास का आपका चैप्टर है ये। इसमें देखिए हमने माउस के बारे में पढ़ लिया था बच्चों। माउस एक पॉइंटिंग डिवाइस होता है। जैसे जैसे माउस को हम पैड तथा किसी समतल स्थान पर हिलाते हैं वैसे ही पॉइंटर भी उसी के अनुसार स्क्रीन पर हिलता हुआ हमें दिखाई देता है। फिर देखिए हमने जॉयस्टिक के बारे में पढ़ा था। जॉयस्टिक क्या होती है? जॉयस्टिक भी एक पॉइंटिंग डिवाइस होता है और यह लंबवत दंड होता है जो कि तिरछी नली में स्थित होता है। ठीक है, और इसका प्रयोग वीडियो गेम्स खेलने के लिए हम करते हैं। ये देखिए ये भी जॉयस्टिक ही है एक। ये कर्सर को अच्छी तरह से जकड़े रखता है और इसके उपयोग करना जिससे कि आसान हो जाता है, है ना। जब भी, भी हम गेम खेलते हैं तो ये बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है, लचीला होता है, तो इसके द्वारा हम कर्सर को आसानी से स्क्रीन पर घुमा सकते हैं, इधर उधर कर सकते हैं, है ना। तो ये एक पॉइंटिंग डिवाइस है। अब देखिए बच्चों हमने पढ़ा था नेक्स्ट हमारा लाइट पेन। <clears throat> लाइट पेन भी एक इनपुट डिवाइस है, ये भी एक छोटा पॉइंटिंग डिवाइस होता है जिससे कि चित्रकारी करने में, ग्राफिक्स बनाने में, अन्य चित्रकारी करने में या किसी चीज़ को हम स्क्रीन पे चिन्हित करना चाहते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा हमारे लिए ये बेनिफिशियल होता है, उपयोगी होता है। ठीक है, अब देखिए आज हम पढ़ेंगे स्कैनर के बारे में। ठीक है, तो देखिए स्कैनर क्या होता है। यदि आप किसी भी चित्र, ये देखिए जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं ये भी एक तरह का लाइट पेन ही है बच्चों, है ना। लाइट पेन देखिए जैसे कि ये पेन चला रहे हैं ना, ऐसे ही आप भी मतलब किसी चीज़ को अगर आपको पॉइंट आउट करना है तो आप इसकी हेल्प से कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट मूव हम करते हैं स्कैनर की तरफ। स्कैनर भी एक किसी चित्र या कठिन टेक्स्ट में कुछ परिवर्तन लाना चाहते हैं यदि आप, तो आप यह कार्य तब तक नहीं कर सकते जब तक कि वह आपके स्क्रीन पर दिखाई ना दे। तो इन चीज़ों को आप टाइप या कॉपी भी नहीं कर सकते, अतः उसको स्कैन करने के लिए स्कैनर की मदद से ही स्कैन किया जा सकता है। और आप स्कैनर में किसी चित्र तथा टेक्स्ट को रखकर उसके वास्तविक चित्र को अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर आप देख सकते हो। ठीक है, ये भी देखिए स्कैनर ही है। उचित सॉफ्टवेयर के प्रयोग से आप उसमें परिवर्तन ला सकते हो। इस प्रकार स्कैनर चित्र को डिजिटल रूप में प्रदर्शित करता है। आप किसी भी चीज़ को स्कैन कर सकते हो। उदाहरण के लिए जैसे टेबल है, फोटो है, टेक्स्ट है, चित्र है, ग्राफ है आदि। इसके बाद कंप्यूटर में स्टोर भी आप इसको इजीली कर पाते हो। तो ये देखिए ये था आपका स्कैनर, है ना। स्कैनर की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं कि किसी भी चीज़ को अगर आप टाइप या कॉपी नहीं कर सकते हैं तो आप क्या करते हैं, स्कैनर की मदद से उसको बिल्कुल सेम उसी सिचुएशन में आप उसे उसको उसकी जो कॉपी है वो आप निकाल सकते हो और फिर आप उसका यूज़ कर सकते हो, है ना। तो सॉफ्टवेयर के यूज़ में भी ये परिवर्तन ला सकता है।
अब देखिए बच्चों, हम नेक्स्ट पढ़ने जा रहे हैं हमारे माइक्रोफोन के बारे में। ये देखिए माइक्रोफोन होता है, यह एक ध्वनि इनपुट डिवाइस है। इसकी मदद से कंप्यूटर में ध्वनि से संबंधित डाटा को डाल सकते हैं। माइक्रोफोन की मदद से आप अपनी ध्वनि अथवा ध्वनि की अन्य फाइलों को रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। आजकल कंप्यूटर मनुष्य की ध्वनि भी पहचान सकते हैं। इसके लिए एक विशेष प्रकार की सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है। ड्रैगन नेचुरली स्पीकिंग इसी प्रकार का ही एक सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं, वो मनुष्य की जो ध्वनियाँ होती हैं उसको पहचान सकता है, है ना। तो ये एक विशेष प्रकार का सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है। तो देखिए आज बच्चों हमने किसके बारे में पढ़ा, स्कैनर और माइक्रोफोन के बारे में पढ़ा, क्योंकि हम ऑलरेडी माउस और जॉयस्टिक के बारे में डिस्कस कर चुके थे। तो बच्चों देखिए आपके लिए होमवर्क ये है कि आज आपको क्या करना है, स्कैनर और माइक्रोफोन का आपको चित्र बनाना है अपनी कॉपी में, ठीक है। इसके चित्र बनाने हैं आपको, और फिर इसके जो निम्न प्रश्नों के उत्तर हैं, नीचे दिए गए रिक्त स्थान है, सही गलत है, इसके राइट आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में कराए जाएंगे। तो बच्चों हम अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, ठीक है। तब तक आप इनके चित्र बनाएं, पहले आपने वीडियो में बनाए होंगे।